हाय स्टूडेंट्स, सो आज के इस वीडियो में हम लोग ये देखने वाले हैं कि Topographical maps में हम लोग 4 फिगर और 6 figure grid reference किस तरह निकालते हैं। वैसे तो इन दोनों ही टॉपिक्स के ऊपर मेरे ऑलरेडी वीडियोस बने हुए हैं, बट इस एक सिंगल वीडियो में मैं दोनों ही ये टॉपिक्स डिस्कस करने वाला हूँ। सो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखना अगर तुम्हें 4 फिगर और 6 फिगर सीखना है तो। सो चलो स्टार्ट करते हैं अभी। तो ये हमारा एक टोपोग्राफिकल मैप है एंड इसी में हम 4 फिगर और 6 figure grid reference अभी निकालेंगे दो चीजों का। तो यहाँ पे सबसे पहले हम 4 फिगर निकालने वाले हैं ऑफ सेटलमेंट भामरा का। तो सबसे पहले तो हमारा काम ये होता है कि हमें मैप पे ये ढूंढना होगा कि हमारा ये जो सेटलमेंट है या जो भी चीज़ है जिसका हमें 4 फिगर निकालना है ये मैप पे है कहाँ पे। सबसे पहला टास्क हमारा ये है। तो सेटलमेंट भामरा को सबसे पहले हम सर्च करेंगे मैप पे। ये लुका छुपी का गेम है। सबसे पहले भामरा को यहाँ पे ढूंढो कहाँ पे है भामरा सेटलमेंट। तो अगर थोड़ा सा भी ध्यान से देखोगे तो भामरा सेटलमेंट तुम्हें यहाँ पे मिल जाएगा। ये है भामरा सेटलमेंट, एक गांव है या कस्बा है छोटा सा, ठीक है। तो इसी का हमें क्या बताना है, 4 figure grid reference बताना है। तो ग्रिड रेफरेंस का मतलब क्या होता है, अगर ध्यान से अपने टोपोग्राफिकल मैप को तुम देखोगे तो यहाँ पे ये ग्रिड्स में डिवाइडेड है। ये जो रेड कलर की तुम्हें लाइंस दिख रही हैं, चेक बॉक्सेस दिख रहे हैं, ये तुम्हारी ग्रिड्स होती हैं। अब यहाँ पे कुछ वर्टिकल तुम्हें रेड कलर की लाइंस दिखेंगी और कुछ हॉरिजॉन्टल रेड कलर की लाइंस दिखेंगी। जैसे मैथ्स में ग्राफ में नहीं होता है एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस, तो ये तुम्हारी वाई एक्स हो गई, ठीक है, ये रोज हो गई, और ये जो कॉलम्स तुम्हारे वर्टिकल लाइंस हैं इनको तुम एक्स एक्सिस मान सकते हो। लेकिन यहाँ ज्योग्राफी में हम इनको एक्स और वाई एक्सिस के नाम से नहीं जानेंगे। यहाँ पे ये जितनी तुम्हें हॉरिजॉन्टल लाइंस दिखाई दे रही हैं ये सारी हॉरिजॉन्टल लाइंस को हम बोलते हैं नॉर्दिंग्स। सो ये है नॉर्दिंग्स। एंड यहाँ पे ये जो ऊपर तुम्हारी वर्टिकल वाले कॉलम्स दिख रहे हैं, इन कॉलम्स की नंबरिंग को हम बोलते हैं these are ईस्टिंग्स, ये ईस्टिंग्स हैं। सो ये ईस्टिंग्स हो गए एंड ये नॉर्दिंग्स हो गए। तो यहाँ पे हमें मैथ्स की तरह जब हम ग्राफ पे कोई पॉइंट प्लॉट करते हैं पहले क्या बताते हैं, पहले उसका एक्स कोऑर्डिनेट बताते हैं। तो एक्स कोऑर्डिनेट यानी कि सबसे पहले हमें बतानी होगी उसकी ईस्टिंग, यानी कि जैसे मान लो यहाँ पे हमें अगर भामरा का 4 figure grid reference बताना है तो यहाँ पे सबसे पहले हमें इसका एक्स कोऑर्डिनेट बताना होगा। तो एक्स कोऑर्डिनेट कैसे आएगा कि यहाँ पे एक्स एक्सिस पे हम कितना आगे जा रहे हैं, तो वो हमें कॉलम का नंबर बताना होगा। यहाँ पे भामरा को देखो, ये तुम्हारा इस कॉलम के और इस कॉलम के बीच में आ रहा है, ये दो कॉलम्स है, इनके बीच में भामरा सेटलमेंट लाई कर रहा है। तो इन दोनों कॉलम्स का नंबर देख लो क्या है। इन दोनों कॉलम्स का अगर नंबर देखोगे ऊपर, तो यहां से ऊपर देख लो, ये तुम्हारा 50 और 51 के बीच में आ रहा है। सो यहाँ पे दोनों में से हम कम वाला हमेशा लेते हैं, ये कीवर्ड याद रख लो, हमेशा कम वाला नंबर लेना है। यही चीज चलती है ग्रिड रेफरेंसेस में, हमेशा कम वाला नंबर लेंगे। तो यहाँ पे 50 और 51 के बीच में यहाँ भामरा आ रहा है तो हम कम वाला लेंगे, यानी कि 50 वाले लाइन को हम कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 50। तो सेटलमेंट भामरा का जो ईस्टिंग आया है वो हमारा 50 हो गया, ठीक है। I hope इतना क्लियर होगा। अब इस सेटलमेंट भामरा के लिए नॉर्दिंग्स देख लो, यहाँ पे नॉर्दिंग्स देखो, दो नॉर्दिंग्स के बीच में ये है 32 और 33, इन्हीं दोनों के बीच लाइंस के बीच में तो भामरा है। तो यहाँ पे हम कम वाली लाइन लेंगे, मैंने कहा था कीवर्ड याद रखना, कम वाली लाइन हमेशा लेते हैं, कम नंबर वाला लाइन हम कंसिडर करेंगे। तो यहाँ पे हमारा 32 वाला कम नंबर वाला लाइन है, तो 32 हम लेंगे यहाँ पे नॉर्दिंग। सो यहाँ पे नॉर्दिंग हमारा हो जाएगा 32।
And basically 4 figure grid reference हमारा कितना आ गया, 5032, 5032 is the 4 figure grid reference of settlement Bhamra. देख लो, अब अगर हमें सेटलमेंट भामरा अगर सर्च करना हो, मान लो इतने बड़े नक्शे पे अगर हमसे कह दिया जाए कि भामरा को सर्च करो, तो ऐसे तो यहाँ पे सर्च करना मुश्किल हो जाएगा। तो सेटलमेंट भामरा का अगर साथ में तुमको 4 figure grid reference भी बता दिया जाए, जो कि हमने क्या निकाला है 5032, तो इससे ढूंढोगे कैसे ये भी मैं बता देता हूँ। देखो 5032 का मतलब क्या, यहाँ ईस्टिंग में देखा 50, फिर नीचे आते गए और 32 तक आए, 32 तक उतर के नीचे आए, तो यहाँ पे 5032 जैसे ही हम नक्शे पे सर्च करेंगे हमें क्या मिल जाएगा, भामरा मिल जाएगा। सो पर्पज यही होता है ताकि हम किसी भी सेटलमेंट को या किसी भी चीज को मैप पे ढूंढ सकें, इसी के लिए हम उसका 4 figure grid reference निकालते हैं। So I hope 4 figure grid reference निकालना तुमको थोड़ा बहुत समझ में आया होगा। अभी इसके बाद 4 figure grid reference हम निकालने वाले हैं रॉक आउटक्रॉप इन नॉर्थ का। चलो इसका देखते हैं। सो यहाँ पे सबसे पहले पहला काम हमारा यही है कि मैप पे हमें रॉक आउटक्रॉप को सर्च करना है। यहाँ पे यही तो बोला गया था रॉक आउटक्रॉप इन नॉर्थ, इतना हमको बता दिया गया है कि नॉर्थ का रॉक आउटक्रॉप हमें देखना है। सो नॉर्थ हमारा कहाँ पे होता है, मैप पे डायरेक्शंस हमेशा देख लो किस तरह होंगे। नॉर्थ हमेशा नक्शे में ऊपर की तरफ होगा, ये नॉर्थ, उसके बाद नीचे की तरफ साउथ, उसके बाद राइट साइड में ईस्ट एंड लेफ्ट साइड में ये तुम्हारा वेस्ट। तो ये तुम्हारा डायरेक्शन होता है नक्शे पे। तो यहाँ पे नॉर्थ में बोला है, यानी कि नॉर्थ तुम्हारा किस साइड होगा, नॉर्थ ऊपर की तरफ है। तो यहाँ पे रॉक आउटक्रॉप अगर ऊपर नॉर्थ साइड में देखोगे तो यहाँ पे तुम्हें लिखा दिखाई देगा। इसको मैं जूम कर देता हूँ ताकि तुम्हें ज्यादा क्लियर दिखाई दे। ये है हमारा रॉक आउटक्रॉप। अब इसका 4 फिगर बताना है, तो 4 फिगर के लिए वही रूल चलेगा। यहाँ पे ये रॉक आउटक्रॉप है, ध्यान से देख लो, जहां पे लिखा है हमें उसको कंसिडर करना है और साथ में पीछे का व्हाइट पोर्शन जो है यही तुम्हारा रॉक आउटक्रॉप है। देख लो ये तुम्हारा व्हाइट कलर का रीजन, ये तुम्हारा रॉक आउटक्रॉप है। तो इसका 4 फिगर बताने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले वर्टिकल लाइंस देखो, यानी कि ईस्टिंग्स देखो। तो वर्टिकल लाइंस यानी कि एक्स एक्सिस में कितना आगे जा रहे हैं, तो ये वर्टिकल लाइंस देखोगे तो 51 और 52 के बीच में ये आ रहा है। सो यहाँ पे कम वाला लेंगे यानी कि 51 लेंगे, तो ये हो गया। तो यहाँ पे 4 फिगर निकालने के लिए सबसे पहले हमने लिखा ईस्टिंग जो कि है 51, ठीक है। अब इसके बाद ईस्टिंग हो गया 51 और 52 के बीच में आ रहा था, हमने 51 ले लिया। अब इसके बाद में हॉरिजॉन्टल वाली लाइंस को देखो, ये तुम्हारा इस वाले और इस वाले लाइन के बीच में आ रहा है। तो इन दोनों लाइन का नंबर अगर हम चेक करें, साइड में इधर हम देखेंगे तो ये तुम्हारा 38 और 39 वाली लाइन के बीच में है। तो 38 और 39 यानी कि कम वाली लाइन लेनी है, कीवर्ड याद रखना, हमेशा कम वाली लाइन को लेंगे। तो यहाँ पे 38 और 39 में से हम कम वाली यानी कि 38 वाली लाइन को कंसिडर करते हैं। तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा 38। So 5138 is the 4 figure grid reference of rock outcrop in north. तो रॉक आउटक्रॉप जो हमारा है उसका 4 फिगर कितना निकल के आएगा, 5138, जो कि तुम यहाँ पे देख सकते हो।
फाइव वन और थ्री एट पे रॉक आउटक्रॉप देखो लाई कर रहा है। ठीक है, आई होप इतना समझ में आया होगा। सो अभी फोर फिगर के बाद अब हम नेक्स्ट देखने वाले हैं कि 6 figure grid reference किस तरह निकाला जाता है। तो एक बात याद रखना कि जब भी तुम्हारा क्वेश्चन 6 figure grid reference निकालने का आएगा तो ये पहली बात तो बहुत ही बारीक यानी कि छोटी चीजों के लिए 6 फिगर निकाला जाता है। कभी भी तुम्हें किसी सेटलमेंट का या फिर रॉक आउटक्रॉप का 6 फिगर निकालने के लिए नहीं कहा जाएगा, क्योंकि वो काफी ज्यादा एरिया कवर करती है मैप पे। जो बहुत ही छोटी चीज होंगी, जैसे कि मान लो एक वेल हो गया या फिर तुम्हारा एक ट्री हो गया, सर्वे ट्री, या फिर मान लो एक तुम्हारा टेम्पल हो गया, तो ऐसी छोटी छोटी चीजों का ही तुम्हें 6 फिगर हमेशा निकालना होता है। तो यहाँ पे चलो एक 6 फिगर हम निकालते हैं, और 6 figure grid reference के लिए पहले हमको 4 figure grid reference किसी भी चीज का निकालना होता ही होता है। तो चलो निकाल के देखते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहला क्वेश्चन हमारा है find the 6 figure grid reference of temple in Bhamra. तो भामरा का हमने अभी 4 figure grid reference देखो ऊपर निकाला था, सेटलमेंट भामरा का 4 फिगर इतना ग्रिड रेफरेंस निकाल लिया था। तो यहाँ पे देखते हैं सेटलमेंट भामरा कहाँ गया। अगेन लुका छिपी है, ढूंढो भामरा को यहाँ पे। तो थोड़ा सा हमने यहाँ पे ढूंढा और ये भामरा हमें दोबारा से मिल गया। सो यहाँ पे भामरा का 4 figure grid reference हम निकाल चुके हैं, लेकिन इस बार हमसे भामरा का यहाँ पे 6 फिगर नहीं पूछा है। मैंने कहा था कभी भी सेटलमेंट का 6 फिगर निकालने के लिए नहीं आएगा, because settlement काफी ज्यादा एरिया कवर करता है। तो यहाँ पे 6 फिगर हमें निकालना है टेम्पल इन भामरा का, ठीक है, भामरा का नहीं, टेम्पल इन भामरा जो होगा, एक छोटा सा मंदिर जो होगा, उसका हमें 6 figure grid reference निकालना है। तो कैसे निकालेंगे देखते हैं। सबसे पहला काम टेम्पल ढूंढो, भामरा में टेम्पल है कहाँ पे। तो ये रहा भामरा। भामरा में अगर मैं थोड़ा सा और जूम इन करूंगा तो तुम लोग को भी दिख जाएगा दैट यहाँ पे एक छोटा सा देखो ऊपर टेम्पल है, मतलब छोटा सा बना यहाँ पे है, बट एक्चुअल में तो ये बड़ा टेम्पल होगा। तो भामरा में यहाँ ऊपर अगर ध्यान से देखोगे, ये तुम्हारा टेम्पल का छोटा सा सिंबल यहाँ पे बना हुआ है। टेम्पल बड़ा होगा बट उसका सिंबल यहाँ छोटा सा देखो बना है। अब यहाँ पे इसी का हमें बताना है 6 फिगर। तो 6 figure grid reference बताने के लिए हमको 4 figure grid reference भी बताना होगा। तो 4 फिगर तो हम भामरा, भामरा के जस्ट ऊपर उस सेम बॉक्स में ही है, तो सेम बॉक्स का सेम 4 फिगर होता है। तो यहाँ पे इसका पहले 4 फिगर निकालेंगे। तो 4 फिगर ऑलरेडी हम भामरा का निकाल चुके हैं, जो कि क्या आया था यहाँ पे देखो, भामरा का हमने 4 फिगर निकाला था, वो था 5032। अगर दोबारा से निकालना है दोबारा से देख लो, इसको थोड़ा सा जूम आउट फिर से मैं करूंगा, मंदिर पे फोकस बनाए रखना। तो यहाँ पे जो हमारा मंदिर है ये है, तो इसका 4 फिगर पहले देखो। 4 फिगर के लिए पहले एक्स एक्सिस में जाएंगे, यानी कि पहले ईस्टिंग्स देखेंगे। तो यहाँ पे ये मंदिर है, कौन सी कौन सी ईस्टिंग्स के बीच में आ रहा है, ऊपर देखना ध्यान से, 50 एंड 51, इन दोनों ईस्टिंग्स के बीच में आ रहा है। तो यहाँ पे से मंदिर के लिए कौन सी ईस्टिंग लेंगे, 50 और 51 में से हमेशा कम वाली लेते हैं। तो 50 यानी कि 50 वाली लेंगे, कम वाली लेंगे, तो 50 ये हमारा हो जाएगा 4 फिगर। तो 50 हो जाएगा पहले, पहले तुमको 4 फिगर ही निकालना पड़ेगा, ध्यान रखना 6 फिगर के लिए। उसके बाद में एक ब्लैंक छोड़ दो, ऐसे लाइन बनाने की जरूरत नहीं है, बट मैंने बता दिया कि अभी यहाँ पे हमें कुछ लिखना है, ठीक है। अब इसके बाद 4 फिगर में अगली चीज नॉर्दिंग बताओ। ये तुम्हारा मंदिर है, मंदिर कहाँ आ रहा है, इन दोनों लाइंस के बीच आ रहा है, ये नॉर्दिंग्स है। तो इन दोनों लाइन को पकड़ो, देखो कौन कौन सी लाइंस हैं, 32 और 33, हमेशा कम वाली लाइन लेनी है, कीवर्ड है याद रख लेना। यहाँ पे 32 कम वाली लोगे, 32 और 33 के बीच में मंदिर है तो 32 हम लेंगे, तो यहाँ पे 32 हम 4 फिगर में लिख देते हैं। तो ये हमारा हो गया नॉर्दिंग, ठीक है। पहले ईस्टिंग लिखी फिर नॉर्दिंग लिख दी। तो टेम्पल इन भामरा का 4 फिगर मैंने निकाल के रख दिया और यहाँ पे अगेन एक और ब्लैंक मैंने रख दिया। ब्लैंक मैं इसलिए खींच रहा हूं because यहाँ पे अभी हमें एक और नंबर लिखना है एंड वही नंबर हमारा 6 फिगर बताएगा। अब देखो ये हमारा 4 फिगर मैंने निकाल दिया, अब 6 फिगर पे आते हैं। 6 फिगर कैसे निकालना है ध्यान से समझना। यहाँ पे सबसे पहले हमने क्या लिखा था, 50। 50 हमारा क्या था, 50 हमारा ईस्टिंग था। ईस्टिंग कहाँ पे था, ईस्टिंग ये था, इन दोनों लाइंस के बीच में आ रहा है, मतलब एक्स एक्सिस पे हम कितना आगे गए, एक्स एक्सिस पहले ये लाइन फिर ये लाइन फिर ये लाइन, तो इन दोनों लाइंस के बीच में आ रहा था ना हमारा। तो इन दोनों लाइंस पे इस लाइन से कितना और आगे हम बढ़ रहे हैं और ज्यादा अंदर जाके और ज्यादा डिटेल में जब हम बताते हैं वही 6 फिगर हमारा हो जाता है। तो इस लाइन के कितना और आगे हम बढ़े हमें ये बताना है। देखो ध्यान देना, अगर हल्का सा भी कंफ्यूजन हो तो नीचे कमेंट्स में लेके तुम लोग पूछ लेना। यहाँ पे इन दोनों लाइंस के बीच में आ रहा था ना, 50 और 51 के बीच में हमने 50 वाला लाइन लिया था। अब 50 वाली लाइन के कितना और आगे ये मंदिर प्रेजेंट है हमको ये बताना है। तो देखते हैं, चलो यहाँ पे स्केल को रखेंगे, ध्यान देना इस चीज पे। यहाँ पिछली वाली लाइन पे हमने स्केल का 0 मार्क रखा है और इस तरह रखेंगे कि 2 सेंटीमीटर हमारा पूरा पूरा यहाँ पे कवर हो जाए। यहाँ पे देख सकते हो 2 सेंटीमीटर का तुम्हारा पूरा ये बॉक्स है। तो यहाँ पे इस तरह हम स्केल को अलाइन कर लेंगे। ध्यान रखना स्केल का 0 मार्क तुम्हारा इस वाली लाइन पे आना चाहिए, 0 मार्किंग। ऐसा नहीं है कि स्केल का ये वाला एंड रख देना है यहाँ पे, स्केल का 0 मार्क तुम्हारा होना चाहिए इस वाली इनिशियल लाइन पे, और जो आगे वाला 2 सेंटीमीटर है वो तुम्हारा इस वाली रेड लाइन पे आ जाएगा। सो 2 सेंटीमीटर का बॉक्स होता है, सिंपल है। हमको ये देखना है कि 50 और 51 ये दोनों ईस्टिंग्स थे, तो 50 के कितना और आगे हम आए और कितना और आगे कैसे नापोगे, गिनोगे यहाँ पे बैठ के कितना एम एम ये आगे आए हैं। लेकिन यहाँ पे एक चीज हो जाती है, बच्चों को कंफ्यूजन भी होता है, जो मैंने एक पिछले वाले अपने वीडियो में बताया था कि यहाँ पे एम एम रीडिंग देख के उसको डिवाइड बाय 2 कर देते हैं। इसका मैं रीजन भी तुम लोग को यहाँ बता देता हूँ क्या करना है हमको। देखो सबसे पहले करना क्या है वो देख लो। सबसे पहले तो ये देखो मंदिर कहाँ पे है, ये है मंदिर। तो यहाँ पे काउंट करो कि मंदिर कितना मिलीमीटर्स आगे है। यहाँ पे 1 2 3 इसे काउंट करोगे करते 5, फिर उसके बाद 6 7 8 9 10, 10 मिलीमीटर्स यहाँ तक हो गया। फिर आगे 11 12 13 14 15, 15 और 16 पे जस्ट आ रहा है। अगर ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे 15 और 16 पे, 15 वाले पे ले सकते हो, है ना, 15 और 16 पे जस्ट ये आ रहा है, हमेशा कम वाला लेना, ये 15 पे आ रहा है तो 15 वाला यहाँ पे कंसिडर करोगे, ठीक। अब यहाँ पे एक चीज मैंने हमेशा कहा 15 वाले एमएम पे अगर ये आ रहा है, यहाँ पे 15 एमएम पे अगर ये आ रहा है, इसको डिवाइड बाय 2 हम करेंगे। सो डिवाइड बाय 2 करेंगे तो क्या आएगा, 15 डिवाइड बाय 2 आएगा तुम्हारा 7.5।
तो पॉइंट फाइव भी गायब कर दो, लो तुम सेवन। हमेशा पॉइंट फाइव या कुछ भी अगर आता है, पॉइंट के नंबर को हमेशा हटा देंगे, सिर्फ लेंगे सेवन। फिर से समझ लो ये चीज, हमें ये देखना था कि इन दोनों ईस्टिंग्स में फिफ्टी और फिफ्टी वन में फिफ्टी वाला कम वाला हमने पहले तो लिया, फिर ये देखना था कि फिफ्टी के कितना और आगे ये मंदिर प्रेजेंट है, तो मिलीमीटर्स में हमने पहले मेजर किया। कैसे? हमने काउंटिंग करा, कहाँ पे ये निकल के आया, ये तुम्हारा पंद्रहवें वाली लाइन पे, फिफ्टींथ वाली लाइन और सिक्सटीन वाली लाइन पे एग्जैक्ट मंदिर आ रहा है। तो कम वाली लाइन लो हमेशा, यहाँ पे फिफ्टीन वाली लाइन ये लेंगे और इसको डिवाइड बाय टू कर देंगे। डिवाइड बाय टू किया, आया सेवन पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव को डस्टबिन में फेंक दो, क्या मिला सेवन। तो सेवन हमारा यहाँ पे नंबर आया है और यहाँ पे सेवन को हम लिख लेंगे इस फोर फिगर में फिफ्टी के आगे। फिफ्टी से कितना आगे हम गए, हम सेवन यूनिट्स और आगे गए। अब यहाँ पे मैं मिलीमीटर रीडिंग डायरेक्ट क्यों नहीं लिखी, फिफ्टीन डायरेक्ट क्यों नहीं लिखा, इसका भी रीजन समझ लो ध्यान से। कई बच्चों का यह सवाल रहता है, पिछले वाले वीडियो में मोस्ट कमेंट बच्चों के यही थे कि डिवाइड बाय टू क्यों करते हैं, तो समझ लो ध्यान से। देखो बेसिकली होता क्या है कि ये जो तुम्हारा बॉक्स है ये तुम्हारा ट्वेंटी सेंटीमीटर्स का है, ठीक है। टोटल देखो बीस एम एम यहाँ पे है, यहाँ पे अगर काउंट करोगे दस एम एम यहाँ तक हो गए वन तक, और उसके बाद टू तक तुम्हारे ट्वेंटी एम एम हो गए, ट्वेंटी मिलीमीटर्स का ये पूरा डिस्टेंस है। लेकिन हमको क्या चाहिए, हमें टेन डिवीजन्स बनाने हैं। तो अगर हम यहाँ पे मिलीमीटर्स को काउंट करेंगे तब तो यहाँ पे ट्वेंटी डिवीजन्स बन जाएंगे ना, ट्वेंटी यहाँ पे ब्लॉक्स बन जाएंगे, ट्वेंटी खाने बन जाएंगे, लेकिन हमको चाहिए सिर्फ टेन। तो यहाँ पे हम हर दो मिलीमीटर को एक मानते हैं, तो यहाँ पे एक स्किप किया एक, अब यहाँ पे तुम एक मानोगे, ठीक है, एक डिवीजन मानोगे अगर दस बॉक्सेस में इसको तुम्हें डिवाइड करना है तो। फिर उसके बाद एक दो, ये तुम हो गया तुम्हारा दो, फिर उसके बाद एक दो, ये तुम्हारा हो गया तीन, फिर उसके बाद एक दो, ये तुम्हारा हो गया चार, फिर उसके बाद एक दो, ये तुम्हारा हो गया पांच। यानी कि वन तक आते आते हमारे पांच यूनिट्स कवर हुए हैं। ये मतलब है हर दो मिलीमीटर पे एक। इसीलिए मैं कहता हूं आसान तरीका क्या है, पहले मिलीमीटर्स काउंट करो फिर डिवाइड बाय टू कर दो, सिंपल होता है। फिर देखो उसके बाद एक दो, ये तुम्हारा हो गया छह, फिर उसके बाद एक दो, ये तुम्हारा हो गया सात, फिर उसके बाद एक दो, ये हो गया आठ। तो सात और आठ के बीच में आ रहा है, ये तुम्हारा सेवन डिवीजन हो गया और ये तुम्हारा एट डिवीजन हो गया। तो सेवन और एट के बीच में आ रहा है ना, ये सेवन डिवीजन और एट डिवीजन। तो मैंने रूल क्या बताया कि हमेशा कम वाला लेना है तो सेवन ले लोगे। ऐसे भी कर सकते हो, या फिर सिंपल तरीका क्या है, मिलीमीटर्स को काउंट करो, डिवाइड बाय टू करो और जो होल नंबर वाला पार्ट आएगा सिंपल से उसको ले लो। तो बस ये करना है। अब ये हो गया हमारा ईस्टिंग वाला पार्ट। अब हमें सेम काम नॉर्दिंग्स के लिए भी करना है। भाई नॉर्दिंग में भी तो हमने इन दोनों लाइंस में देखा था ना, तो ये दोनों लाइंस कौन से थे, थर्टी टू और थर्टी थ्री। तो यहाँ पे से हमने थर्टी टू कम वाला ले लिया था। अब नॉर्दिंग्स में भी हमें ये देखना है कि थर्टी टू से कितना और ऊपर हम गए हैं। तो यहाँ पे स्केल को रखो, अगेन फिर वही काम करो। तो यहाँ पे स्केल को मैं रखूंगा थोड़ा ध्यान से। यहाँ पे अलाइनमेंट जरूरी है, जीरो पे नीचे वाली लाइन पे तुम्हारा जीरो मार्क आना चाहिए और ऊपर वाली लाइन पे तुम्हारा टू, टू सेंटीमीटर वाला मार्क आना चाहिए। तो यहाँ पे अलाइनमेंट जरूरी है, ध्यान रखना। नीचे वाली लाइन से हमने जीरो मार्क को यहाँ पे पुट कर दिया है और उस ऊपर हमारा टू सेंटीमीटर वाला मार्क इस वाली लाइन पे आ गया है, सही है। अब यहाँ पे देखो कि तुम्हारा जो टेम्पल है वो कौन सी वाली लाइन के सामने आ रहा है। टेम्पल छुप गया है, अब दिख रहा है, ठीक है, टेम्पल अब सामने दिख रहा है। तो यहाँ पे तुम्हें यही देखना है कौन से वाले डिवीजन में तुम्हारा टेम्पल आ रहा है। सो, कौन सा डिवीजन है, या तो वही काम करो, दो दो करके काउंट कर लो, या सिंपल मिलीमीटर्स को काउंट करो, कौन से वाले के सामने मंदिर है उसको डिवाइड बाय टू कर दो, होल नंबर वाला नंबर ले लो, सिंपल ये तरीका कर लो, आसान पड़ेगा। तो यहाँ पे देखो काउंट करो, देखो वन तक काउंट करोगे दस मिलीमीटर्स हो गया, चाहे तो ऐसे काउंट कर लो, ये वन फिर टू फिर थ्री फिर four five six seven eight nine ten, ten वाले के जस्ट सामने ये मंदिर आ रहा है, टेन वाली लाइन इसको कट करके जाएगी, टेन मिलीमीटर वाली, यानी एक सेंटीमीटर पे आ रहा है। तो टेन मिलीमीटर्स हुआ, मैंने रूल क्या बताया है, डिवाइड बाय टू कर दो ताकि हमें टेन टेन के डिवीजन्स मिल जाएं। तो देखो अगर वैसे काउंट करोगे तो दो दो मिलीमीटर पे एक यूनिट अगर काउंट करोगे तो तब भी यही आएगा। देखो यहाँ आ जाएगा एक यूनिट, फिर उसके बाद एक स्किप किया ये दो यूनिट, फिर एक स्किप किया तीन यूनिट, फिर एक स्किप किया ये चार यूनिट, फिर एक स्किप किया ये पांच यूनिट। तो पांचवें यूनिट पे ऐसे भी आ रहा है। अगर ऐसे नहीं करना है, ऐसे टफ पड़ता है, मैं भी कह रहा हूँ, यहाँ पे सिंपल मिलीमीटर्स को काउंट करो, आसान तरीका बता रहा हूँ। यहाँ पे सिंपल मिलीमीटर्स को काउंट करो, कितना, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टेन मिलीमीटर्स पे है, डिवाइड बाय टू करो, कितना आ जाएगा फाइव। तो ये तुम्हारा फिफ्थ डिवीजन पे टेम्पल लाई कर रहा है जस्ट सामने, तो पांच ले लो सिंपल, तो यहाँ पे ये आ जाएगा तुम्हारा फाइव। तो 6 फिगर यानी कि डिटेल्ड वाला जो हमने मेजरमेंट किया इस टेम्पल का, वो आ गया हमारा फाइव जीरो सेवन और थ्री टू फाइव। ये हो जाएगा हमारा six figure grid reference of temple in Bhamra. So देख लो ये टेम्पल इन भामरा था, इसका 6 figure grid reference हमने यहाँ पे निकाल लिया है। So I hope six figure grid reference निकालना तुम लोग को समझ में आया होगा। अब यहाँ पे एक और चीज का हम 6 फिगर निकालने वाले हैं, देखते हैं। यहाँ पे सेकंड हमारा है स्पॉट हाइट 324 इन नॉर्थ। अब इसका मैं फटाफट निकालूंगा 6 figure grid reference, थोड़ा ध्यान से समझना। यहाँ पे है डॉट थ्री टू फोर, यानी कि इस तरह डॉट लगा होगा और 324 लिखा होगा, 324 मीटर स्पॉट हाइट हमको दे रखी है, इसको स्पॉट हाइट कहते हैं। और ये नॉर्थ में होगी। सो 324 स्पॉट हाइट नॉर्थ साइड में ढूंढो कहाँ पे है, लुका छुपे का खेल है। तो यहाँ पे स्पॉट हाइट 324 को थोड़ा शिद्दत से अगर ढूंढोगे तो यहाँ पे तुम्हें वो साफ साफ दिख जाएगी। तो जूम इन कर लेता हूं मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसको, ये देखो डॉट थ्री टू फोर यानी कि स्पॉट हाइट 324, यानी कि इस पॉइंट की जो हाइट है अबव सी लेवल वो तुम्हारी है 324 मीटर्स। तो यहाँ पे सबसे पहले इसका फोर फिगर निकाल लो। तो यहाँ पे सबसे पहले तो हम ये देखेंगे कौन सी ईस्टिंग्स के बीच में ये आ रहा है। सो ये आ रहा है तुम्हारा 53 और 54 के बीच में, तो हमेशा कम वाली लेते हैं, तो यहाँ पे लेंगे 53 कम वाली लाइन, तो 53 लिया फोर फिगर के लिए, तो ये आ गया हमारा 53। फिर उसके बाद एक ब्लैंक छोड़ दिया, अभी 6 फिगर इसका निकालेंगे। फिर उसके बाद में ये हो गया ईस्टिंग्स, ईस्टिंग्स का काम खत्म। अब उसके बाद देखो नॉर्दिंग, कौन कौन सी नॉर्दिंग्स के बीच में ये आ रहा है, इन दोनों नॉर्दिंग्स के बीच में है ये 3 टू 4। सो ये कौन सी नॉर्दिंग्स हैं, ये है 38 और 39। मैंने रूल बताया है हमेशा कम वाली लेनी है, तो कम वाली लाइन है 38, 38 ले लो सिंपल। भाई 38 और 39 के बीच में आ रहा है तो 38 ले लेंगे, तो 38 हो जाएगा इसका 4 figure grid reference, 5 3 उसके बाद एक स्पेस और 3 8।
अब आगे फिर से स्पेस, तो इन स्पेसेस में जो हम फिल करेंगे वो बनाएगा इसका 6 फिगर। तो 6 फिगर अब निकालते हैं, चलो थोड़ा सा ध्यान देना। 6 फिगर के लिए सबसे पहले कौन कौन सी ईस्टिंग्स के बीच में ये आ रहा था, 53 और 54, कम वाली हमने ली थी 53, जो कि मैंने यहाँ पे लिख भी दिया था, ठीक है। तो 53 के कितना आगे हम आए हैं, 53 के कितना आगे यहाँ तक हम आए हैं, वो अब हमें स्केल रख के मेजर करना पड़ेगा। तो स्केल लेंगे और यहाँ पे चुपचाप रख देंगे स्केल, मार्क यहाँ पे जीरो वाला लाइन से अलाइन कर देना, ठीक है। उसमें गड़बड़ी करोगे तो 6 फिगर गड़बड़ आएगा। देख लो यहाँ पे जीरो मार्क वाली लाइन इस वाली हमने लाइन से अलाइन कर दी है और 2 सेंटीमीटर वाली लाइन इस वाली रेड लाइन से ऑटोमेटिकली अलाइन हो जाएगी। अब इसको मैं जूम इन करूंगा। अब यहाँ तुम लोग भी देखो दैट जो पॉइंट आ रहा है, जो डॉट है 3 टू 4 का जो डॉट है, हमें नंबर पे यहाँ पे नंबर से 6 फिगर नहीं निकालना है, जो ये डॉट है इस डॉट का 6 फिगर निकालना होता है। तो ये डॉट देखो कौन से लाइन के सामने आ रहा है, कौन से मिलीमीटर के सामने आ रहा है। तो देखो काउंट करते हैं, चलो यहाँ पे है 1 2 3 4 5, यहाँ तक 5 हो गया, फिर 6 7 8 9 10, 1 तक हमेशा 10 मिलीमीटर्स हो जाएंगे, ध्यान रखना। फिर उसके बाद 11 12, ये जस्ट 12 वाले के सामने आ रहा है, 12 मिलीमीटर के सामने है, तो 12 नहीं लिख दोगे, डिवाइड बाय 2 भी करोगे, क्योंकि हमें 10 डिवीजन्स चाहिए होते हैं, लेकिन यहाँ पे तो 20 डिवीजन्स हो रखे हैं। सो 20 डिवीजन्स को 10 में तब्दील करने के लिए हमें 2 से डिवाइड करना होगा। सो यहाँ पे तुम्हारा 12 के सामने है, ये यहाँ पे 12 मिलीमीटर के सामने है, तो 12 डिवाइड बाय 2 आ जाएगा 6। तो सिंपल यहाँ पे 6 फिगर हमारा कितना हो जाएगा, यहाँ पे 53 के आगे हम 6 यूनिट्स आगे गए हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा 6, ठीक है। अब इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है नॉर्दिंग्स। नॉर्दिंग्स में हम देखेंगे कि 38 के कितना हम और आगे गए हैं। नॉर्दिंग्स में हमने ये लाइन और ये लाइन ली थी 38 और 39, तो 38 वाली हमने ली थी, तो 38 के कितना और ऊपर हम आए हैं, 38 के कितना और ऊपर हम जाएंगे इस पॉइंट तक, वो हम अब देखेंगे। तो यहाँ पे स्केल को रखेंगे, कभी भी गलती से स्केल ऐसे मत रख देना, ध्यान देना, स्केल ऐसे रखोगे तो गलत हो जाएगा। जीरो तुम्हें इधर रखना है, क्योंकि 38 और 39 बढ़ इधर को रहा है, तो स्केल हमेशा ऐसे रखेंगे, जीरो मार्क नीचे रहेगा, ये ध्यान रखना, ये गलती मत कर देना। तो यहाँ पे जीरो मार्क नीचे रहेगा, तो सही से इसको सेट कर देता हूं मैं इस तरह। अब देखो पॉइंट जहां पे है उस पे फोकस करना है, तो यहाँ पे देखो काउंट करना स्टार्ट करो, चलो ध्यान से। तो यहाँ पे हो जाएगा 1 तक के 10 मिलीमीटर हो जाएगा। आई होप इतना अब तक तुम लोग समझ गए होगे। फिर उसके बाद 11 से मैं काउंट कर रहा हूँ, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, तो ये 17 के सामने आ रहा है, ठीक है, 17 के सामने ये वाला डॉट हमारा आ रहा है, तो 17 के सामने है, तो 17 को 2 से डिवाइड करो, 17 को 2 से डिवाइड करोगे आ जाएगा तुम्हारा 8.5, 0.5 को डालो डस्टबिन में, 8 नंबर ले लो, सिंपल जो होल नंबर है वो ले लो, तो 8 आ गया। तो बस यहाँ पे हम लिख देंगे 8। सो इस जगह हम लिख देंगे 8, यहाँ पे देखो मैंने 8 लिख दिया है, ठीक है। तो ये आ गया हमारा 5 3 6 और 3 8 8, ये हो जाएगा हमारा 6 figure grid reference. किस चीज का, इस स्पॉट हाइट का। फिर से देख लो ध्यान से, यहाँ पे हमने 8 क्यों लिया, सबसे पहले अगर डिवीजन वाइज अगर चलेंगे तो वैसे भी मैं दिखा देता हूँ, अगर डिवीजन दो दो का डिवीजन लेके तुम काउंट कर रहे हो तो दो मिलीमीटर का एक डिवीजन होता है जो टेन डिवीजन में हम पूरे बॉक्स को बांटेंगे। तो देखना यहाँ पे दो मिलीमीटर ये एक डिवीजन हुआ, फिर दो, फिर उसके बाद एक स्किप किया ये तीन, फिर चार, फिर पांच, फिर उसके बाद फिर छह और फिर सात और उसके बाद फिर आठ। तो आठवें डिवीजन के ऊपर आठ और नौ के बीच में आएगा ना, एक स्किप करोगे तो आठ और नौ के बीच में आ रहा है, इसीलिए एट वाला डिवीजन मैंने लिया। इसमें भी वही रूल चलता है, कम वाला लेते हैं। तो इन सब पेचीदगियों से बचने के लिए मैंने सिंपल रूल बताया है कि सिंपल मिलीमीटर वाली रीडिंग लो, उसको डिवाइड बाय टू करो, पॉइंट वाला नंबर इग्नोर मारो, जो होल नंबर है सिंपल उसको ले लो। ये तरीका होता है simple. So I hope six figure reference निकालना तुम लोगों को समझ में आया होगा। सो दो चीजों का मैंने निकाल दिया है। अब इसके बाद तीसरा हमारा आता है prominent survey tree north east of Bhamra. अब इसका भी हमें 6 फिगर निकालना है, तो चलो देखते हैं। तो यहाँ पे है prominent survey tree north east of Bhamra. So north east Bhamra का कहाँ पे है? भामरा हमारा ये रहा। अब नॉर्थ ईस्ट किधर होगा, मैंने तुम लोग को डायरेक्शन बताया था, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। तो नॉर्थ ईस्ट कहीं ना कहीं इधर साइड होता है। सो यहाँ पे देखो नॉर्थ ईस्ट कहाँ पे होगा, नॉर्थ ईस्ट इधर साइड होगा। सो यहाँ पे मुझे दिख रहा है ये तुम्हारा सर्वे ट्री है, prominent survey tree. Survey tree क्या होता है, यहाँ पे कुछ ऐसे ट्रीज होते हैं जिनको सर्वे करके उनकी नंबरिंग कर दी जाती है। सो बहुत ही कम ऐसे ट्रीज होते हैं, बहुत ही पुराने ऐसे ट्रीज होते हैं। तो कुछ यहाँ पे तुम्हें ट्रीज मिलेंगे, जैसे कि ये तुम्हें यहाँ पे ट्री सिंबल बना हुआ है, इसको मैं जूम करके तुम्हें दिखाता हूँ। ये तुम्हारा ट्री का सिंबल बना हुआ है एंड इसके बगल में लिखा है 286। ऐसे ही तुम्हारा ट्री बना होगा और उसके बगल में एक नंबर लिखा होगा। तो ये हमारा हो गया प्रोमिनेंट सर्वे ट्री और इसका जो नंबर है वो 286 है। नंबर से हमें खैर कोई मतलब नहीं है बिकॉज हमें क्वेश्चन में दे नहीं रखा था, ठीक है। तो चलो इसका 6 फिगर निकालते हैं, prominent survey tree north east of Bhamra का। तो सबसे पहला काम इसका 4 फिगर देखो। तो इस ट्री का 4 figure grid reference क्या होगा? 4 फिगर के लिए देखो कौन सी दो लाइंस के बीच में ये आ रहा है, ये तुम्हारा इन दो लाइंस के बीच में आ रहा है। पहले हम वर्टिकल वाले पिलर्स देखेंगे, वर्टिकल वाली लाइंस देखेंगे। तो इन दो लाइंस के बीच में आ रहा है, इन दो लाइंस का तुम्हारा ईस्टिंग क्या है, तो इनको तुम ऊपर से भी देख सकते हो, मैं नीचे से भी देख सकता हूँ। सो इन दोनों लाइंस का अगर हम नंबर देखें तो ये 51 और 52 है। तो 51 और 52 के बीच में ये आ रहा है। सो 51 और 52 हमेशा कम वाला लेना है। कौन सा लेंगे? 51 वाला, क्योंकि 52 पे नहीं आ रहा है, 52 से जरा सा पीछे ही है ट्री है। तो 52 नहीं लेंगे, हम लेंगे 51, ठीक है। तो यहाँ पे 51 आ जाएगा। अगर 52 पे पूरा पूरा ये ट्री होता, ये ट्री का आइकन अगर पूरा पूरा 52 पे बना होता तो हम 52 लेते, बट यहाँ पे हम 51 लेंगे बिकॉज ये 52 पे नहीं आ रहा है। तो 51 वाली लाइन लो सिंपल, यहाँ पे हो जाएगा 51 उसके बाद में एक ब्लैंक छोड़ेंगे। अब आती है बात नॉर्दिंग्स की। सो ये रहा ट्री और ये जो ट्री है हमारा इन दोनों नॉर्दिंग्स के बीच में आ रहा है। सो इन दोनों नॉर्दिंग्स का नंबर क्या है, नंबर तुम्हारा कभी कभी यहाँ भी लिखा होता है, देखो इस नॉर्दिंग का नंबर है 32, ऊपर 33 होगा, फिर 34। सो 32 और 33, अगर कंफ्यूजन हो तो यहाँ बगल से भी देख लो, इन दोनों लाइंस का नंबर 32 और 33 है। तो यहाँ पे हमेशा कम वाली लाइन हम लेते हैं, तो 32 और 33 में हम कम वाला लेंगे, यानी कि 32, नीचे वाला 32 लेंगे। तो 32 मैं यहाँ पे लिख देता हूँ पहले, ये हो गया 32, आगे एक लाइन खींच देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे 6 फिगर इसका निकालेंगे, तो 6 फिगर निकालने के लिए सबसे पहले ये देखेंगे कि 51 इस वाली लाइन के कितना हम आगे आए हैं। तो यहाँ पे रखेंगे स्केल और देखना चालू करो 51 के कितना आगे हम गए हैं। तो उसके लिए मिलीमीटर रीडिंग्स को काउंट करो, कौन सी वाली मिलीमीटर रीडिंग के जस्ट सामने ये पेड़ आ रहा है, तो यहाँ पे काउंट कर लो। ये तुम्हारा 1 तक 10 एम एम हो जाएगा, फिर 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 के सामने मेरा ये पेड़ आ रहा है, ठीक है। तो 19 को 2 से डिवाइड करेंगे कितना आ जाएगा, आ जाएगा तुम्हारा 9.5, 0.5 को फेंक दो डस्टबिन में, 9 ले लो, सिंपल आ जाएगा तुम्हारा 9, क्योंकि हमें दिख भी रहा है बहुत आगे तक हम आए हैं, हम 51 वाले लाइन के बहुत आगे आए हैं तब जाके ये पेड़ मिल रहा है, तो इसीलिए नाइन्थ वाला डिवीजन ही कहीं ना कहीं सही बैठ रहा है। तो यहाँ पे तुम्हारा आ जाएगा 51 के बाद यहाँ पे सिंपल हम लिख देंगे 9, नाइन्थ डिवीजन में हमारा ये ट्री लाई कर रहा है एक्स एक्सिस पे। फिर उसके बाद वाई एक्सिस देखो, वाई एक्सिस का मतलब नॉर्दिंग्स, तो यहाँ पे कौन कौन सी नॉर्दिंग्स के बीच में ये आ रहा था, इन दोनों के हमने कम वाला लिया था, तो इसके कितना और ऊपर हम जाएंगे ये हमको देखना है। अगेन स्केल ऐसे नहीं रखा जाएगा, ध्यान रखना, जिधर से जा रहे हैं कम वाले से ऊपर की तरफ जाते हैं, तो इसीलिए हमेशा जीरो मार्क नीचे की तरफ ही रखना, इसमें ये गलती मत कर देना वरना मार्क्स कट हो जाएंगे। तो यहाँ पे इस तरह हमने कुछ रख दिया है। अब देखो पेड़ तुम्हारा कौन सी वाली लाइन के सामने आ रहा है, पेड़ का सेंटर यहाँ पे कंसिडर करोगे, पेड़ का आइकन तो बहुत बड़ा है, पेड़ का जो सेंटर है ये कंसिडर करोगे कौन सी लाइन के सामने आ रहा है। तो देखो यहाँ पे हो जाएगा 1 2 3 10, तो यहाँ तक हो जाएगा, 10 तक आई होप समझ गए होगे। 11 से काउंट करते हैं, ये हो जाएगा तुम्हारा 11 एम एम, 12, 13, 14, 15, फिर उसके बाद 16, 17, तो ये हमारा 17 एम एम के जस्ट सामने ये पेड़ आ रहा है, तो 17 मिलीमीटर को मैं कंसिडर कर सकता हूँ। तो 17 एम एम की लाइन लो, 2 से डिवाइड कर दो डिवीजन वाला फाइंड करने के लिए। सो 17 डिवाइड बाय 2 करोगे, कौन सा डिवीजन मिलेगा तुम्हें, 17 डिवाइड बाय 2 आ जाएगा तुम्हारा 8.5, 0.5 को फेंक दिया, ले लिया होल नंबर 8, सिंपल 8 है। तो यहाँ पे अगर डिवीजन वाइज देखोगे तब भी 8 ही आएगा। देख लो 2-2 मिलीमीटर का एक डिवीजन मानो, वैसे काउंट करके देख लो, कंफर्म हो जाएगा। 1, फिर उसके बाद 2, फिर उसके बाद 3, फिर उसके बाद 4, फिर उसके बाद 5, यहाँ तक 5 डिवीजन हो गए। फिर उसके बाद एक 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 स्किप करके मैं ले रहा हूँ, ये हो गया 6, फिर ये हो गया 7, फिर ये हो गया 8। तो 8 और 9 के बीच में आ रहा है ना ये ट्री, तो इसीलिए 8 वाला डिवीजन ही हम कंसिडर करेंगे। तो चाहे ऐसे देख लो, चाहे मेरा मिलीमीटर वाला तरीका देख लो कि मिलीमीटर काउंट करो कहाँ तक आ रहा है, डिवाइड बाय 2 करो, होल नंबर ले लो, देख लो कहाँ पे आ रहा था ये 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17 वाली लाइन जस्ट कट कर रही है पेड़ को, तो 17 डिवाइड बाय 2 8.5, 0.5 फेंका डस्टबिन में ले लिया 8, सिंपल 8 हमारा आ गया आंसर। तो यहाँ पे हम लिख देंगे 8, ठीक है। तो आई होप समझ में आ गया होगा कि हमने 6 फिगर ये कैसे निकाला है। तो 6 फिगर हमेशा छोटी-छोटी चीज़ों का ही होता है और अगर कोई बड़ा एरिया होगा या कोई बड़ी चीज़ होगी तो उसका हमसे 4 फिगर निकालने के लिए कहा जाता है। सो आई होप इस वीडियो को देखने के बाद तुम्हें 4 फिगर और 6 figure grid reference निकालना अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कहीं पे भी कोई भी डाउट हो तो तुम मेरा ये वाला वीडियो जाके देख सकते हो। बाकी अगर उसके अलावा कोई दिक्कत हो तो नीचे कमेंट्स में लिख के तुम लोग पूछ भी सकते हो। और यहाँ पे कुछ टिप्स हैं तुम लोग के लिए जो तुम लोग देख सकते हो। दैट जो 4 फिगर होता है वो हमेशा बड़ी-बड़ी चीज़ों के लिए निकालने के लिए कहा जाता है और 6 figure grid reference हमेशा छोटी-छोटी बारीक चीज़ों का निकालने के लिए कहा जाएगा, राइट। इसके बाद 6 figure grid reference के लिए हमेशा 4 फिगर तो निकालना ही निकालना पड़ता है। तो चाहे 6 फिगर है चाहे 4 फिगर है, 4 फिगर तो तुमको निकालना ही पहले पड़ेगा, तब जाके 6 फिगर बाद में निकलता है, ठीक है। पहले 4 फिगर लिखते हैं, ब्लैंक छोड़ देते हैं, फिर 6 फिगर में बारीकी से उसका मेजरमेंट करके हम निकालते हैं। फिर इसके बाद अब इसको तुम रिलेट कर सकते हो ग्राफ से, ठीक है। ग्राफ में जब हम कोई पॉइंट प्लॉट करते हैं, मान लो हमने प्लॉटिंग करा ऐसे, तो इसका कैसे तुम बताते हो कोऑर्डिनेट? पहले इसका बताते हैं एक्स कोऑर्डिनेट, फिर इसका बताते हैं वाई कोऑर्डिनेट। मान लो 2,3 हो गया, 4,5 हो गया, जो भी हो गया, पहले हम एक्स वाला कोऑर्डिनेट लिखते हैं। तो सेम का हम यहाँ भी, भी तो कर रहे हैं। यहाँ पे हमारी एक्स एक्सिस क्या है, एक्स एक्सिस हमारी बन जाती है ईस्टिंग्स और वाई एक्सिस हमारी क्या बन जाती है, नॉर्थिंग्स। बस यही तो है, और है क्या, मैथ से रिलेट कर लो। पहले तुम्हें एक्स कोऑर्डिनेट लिखना है, यानी कि ईस्टिंग्स देख के लिखनी है। ईस्टिंग हमारी कहाँ लिखी होती है, यहाँ ऊपर लिखी होती है और नीचे भी इनका नंबर लिखा होता है यहाँ पे। सो ईस्टिंग्स दोनों जगह है। ये एक्स एक्सिस तुम्हारी है बेसिकली, ये जो बनी हुई है देख लो, हॉरिजॉन्टल लाइन ये जो बनी है ये तुम्हारी एक्स एक्सिस है। तो इन लाइंस को देख के तुम्हें ईस्टिंग वाला नंबर बताना है। तो पहले बताओगे ईस्टिंग एक्स एक्सिस, उसके बाद फिर वाई वाला कोऑर्डिनेट यानी कि नॉर्थिंग बता दोगे। सिंपल वही तुम्हारा क्या हो जाता है, Grid reference. जैसे मैथ्स में करते हो सेम उसी तरह यहाँ पे करना है। तो ये कुछ टिप्स हैं जो शायद तुम्हारे काम है। सो आई होप इस वीडियो को देख के तुम्हें 4 फिगर और 6 figure grid reference निकालना अच्छे समझ में आ गया होगा। और उसके अलावा और भी काफी सारी चीजें मैंने तुम लोग के लिए क्लियर कर दी हैं अभी। एंड अब वीडियो के एंड में यहाँ पे तुम लोग से भी एक सवाल है। यहाँ पे जो दंतरा है ये एक सेटलमेंट है, इसके पास में जो ये प्लस सिंबल तुमको दिख रहा है, ये सिंबल मैप में किस चीज के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ये तुम लोग को नीचे कमेंट्स में लिख के बताना होगा। सो यहाँ पे ये प्लस सिंबल किस चीज को सिग्निफाई कर रहा है, ये किस लिए बना हुआ है, यहाँ पे इसका क्या मतलब है, इसका मीनिंग तुम्हें नीचे कमेंट्स में लिख के बताना होगा। एंड जो स्टूडेंट्स इसका सही आंसर देंगे उनके कमेंट्स को मैं वहां पे हार्ट भी दूंगा। सो आई होप इस वीडियो से तुम्हें हेल्प मिली होगी। एंड इसके अलावा टोपो शीट से रिलेटेड मैंने और भी ढेर सारे वीडियोस बनाए हैं जिसको तुम इस वाली प्लेलिस्ट में जाके चेकआउट कर सकते हो। मैंने ए टू जेड पूरा टोपोग्राफी कवर किया हुआ है, उसके लिए तुम बस हमारा ये वाला प्लेलिस्ट जाके देख लो एंड इस प्लेलिस्ट को देखने के बाद में तुम्हें टोपोग्राफी में किसी भी पार्ट में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। सो, अगर तुम इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना एंड साथ में इस वीडियो को लाइक भी करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करना। सो, इसी के साथ चलो फिर मिलते हैं अब अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care, see you and bye bye.